नमस्कार, आज हम जानने वाले हैं कि how to get weekly summary of accepted quotient quotes, यानी जब भी quotient पर आपके द्वारा बनाए हुए किसी कोट को एक्सेप्ट किया जाए तो उसका डेटा अपने आप, जी हाँ, अपने आप आपकी गूगल शीट्स पर ऐड हो जाए और फिर उसकी एक वीकली समरी अपने आप जीमेल के थ्रू जिसको भी आप भेजना चाहें चली जाए। इसके लिए हम जोड़ेंगे quotient को गूगल शीट्स के साथ और फिर जोड़ेंगे उसको जीमेल के साथ। और बेस्ट पार्ट ये है कि इस वीडियो को देखने के बाद आप भी बड़ी आसानी से ऐसा कर सकते हैं। तो चलिए इस प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं और चलते हैं अपनी स्क्रीन पर। तो सबसे पहले आपको अपने ब्राउज़र पर टाइप करना है pabbly dot com slash connect और प्रेस कर देंगे इंटर। ऐसा करने के बाद Pabbly Connect का ये लैंडिंग पेज हमारे सामने आता है। मेरा ऑलरेडी अकाउंट है इसलिए मैं करूँगा साइन इन। अगर आपका अकाउंट नहीं हो तो आप कीजिएगा साइन अप फॉर फ्री। इसके बाद आपको कुछ फ्री टास्क मिलते हैं जिसकी मदद से आप ये automation बना सकते हैं। तो चलिए मैं करता हूँ साइन इन। ऐसा करने के बाद Pabbly की ये पांच ऐप्स हमारे सामने आती हैं जिसमें हम जाएंगे Pabbly Connect पर और क्लिक करेंगे एक्सेस now पर। अब हमारे सामने Pabbly Connect का डैशबोर्ड आएगा जिसमें हमें जाना है क्रिएट वर्कफ्लो पर और अपने इस वर्कफ्लो को, अपने इस automation को एक नाम देना है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि आज हम जोड़ रहे हैं quotient को जीमेल के साथ, तो मैं इसे नाम दे देता हूँ quotient टू जीमेल। आप अपने हिसाब से इसे कुछ भी नाम दे सकते हैं। उसके बाद क्लिक कीजिएगा क्रिएट पर। ऐसा करने के बाद Pabbly Connect की ये दो मोस्ट इंपॉर्टेंट विंडोज़ हमारे सामने आती हैं। पहली है ट्रिगर, दूसरी है एक्शन। हमारा ये जो automation है वो इन ट्रिगर और एक्शन पर ही बेस्ड होता है। बेसिकली हमें इन ऐप्स, इनमें उन ऐप्स और फीचर्स को चूज़ करना है आज हम जिनका इस्तेमाल करने वाले हैं। अगर इनकी डेफिनेशन पे जाऊं तो ट्रिगर का मतलब होता है when this happens, यानी जब ऐसा हो, एंड एक्शन का मतलब होता है do this, तो ऐसा कर दो। कैसे होता है, कैसे करते हैं, चलिए करके ही देखते हैं। तो आज हम क्या चाहते हैं कि जब भी quotient पर हमारा कोई कोट एक्सेप्ट हो तो उसकी एक वीकली समरी जीमेल के थ्रू जाए और उसका डेटा हमारी गूगल शीट पर ऐड हो जाए। तो इस पूरी प्रोसेस में पहली स्टेप क्या है? पहली स्टेप है quotient पर हमारा कोट को एक्सेप्ट होना, राइट। इसलिए जो हम पहली ऐप चूज करेंगे वो होगी quotient. अब बारी है ट्रिगर इवेंट की। तो ट्रिगर इवेंट होता है वो इवेंट जिसके बाद हमारा ये automation काम करने लगे, ओके, हमारा ये ट्रिगर काम करने लगे। तो अभी हमारा ट्रिगर इवेंट है कॉन्फ़िगर वेबहुक। देखिए यहाँ लिखा है webhook will trigger on following event categories: customer ask question, customer viewed quote, customer accepted, customer denied, quote sent. तो आज हम क्या चाहते हैं कि जब हमारा कोट एक्सेप्टेड हो, राइट, तो वो भी इसके अंदर ही है, तो इसलिए हमने चूज़ किया कॉन्फ़िगर वेबहुक को।
पर ये automation कब काम करेगा, ये वेबहुक कब काम करेगा, जब हम quotient को जोड़ेंगे Pabbly Connect के साथ। और इसको जोड़ने के लिए हमें एक ये वेबहुक यूआरएल मिलती है और फिर हमें इन इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना होता है, राइट। तो मैं आपको करके ही बताता हूँ। सबसे पहले जाएंगे आप quotient पर, ओके, मैं आ गया अपने डैशबोर्ड पर, फिर ये अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे, जाएंगे अकाउंट सेटिंग्स पर, फिर नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे और आप पाएंगे कि यहाँ पर हमें ऑप्शन मिलता है वेबहुक्स का, तो इस वेबहुक्स पर क्लिक करेंगे, ओके, और जो अपनी वेबहुक है जो हमने वहाँ से कॉपी की थी उसे यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। Your webhook URL पर क्लिक करेंगे, अपडेट पर, ठीक है, यूआरएल सेव्ड हो चुकी है। अब जितने भी प्रकार के इवेंट्स हैं वो यहाँ पर आ रहे हैं। तो हम क्या चाहते हैं, जब हमारा कोट एक्सेप्ट हो, है ना, तो इसलिए हम ये जो कोट एक्सेप्टेड का इवेंट है इसे टर्न ऑन कर देंगे। रियली यस, मैं ये वही इंस्ट्रक्शंस फॉलो कर रहा हूँ जो यहाँ लिखे थे, मैं आपको करके बता रहा हूँ। तो देखिए, है ना, तो मैंने इसको ये इनेबल कर दिया। अब अगर आप देखेंगे तो यहाँ लिखा आ रहा है वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स और यहाँ लिखा है do a test submission so that the data can be recorded here in the webhook response, यानी हमें एक सबमिशन देना है, टेस्ट डेटा भेजना है। तो देखिए यहाँ लिखा है टेस्ट विद सैम्पल डेटा, तो इस पर मैं क्लिक कर दूंगा। तो देखिए लिखा है we send the following payload data, यानी ये जो डेटा है वो हमारे Pabbly Connect पर आ जाएगा। तो देखिए ये रिस्पॉन्स आ चुका है, टाइटल है टेस्ट, है ना, फॉर किसके लिए है वो उनका नाम आ गया है, उनका ईमेल आ गया है, राइट, और भी जो भी इन्फॉर्मेशन चाहिए थी वो हमें आ गई है। अब हम क्या चाहते हैं कि ये जो सारी इन्फॉर्मेशन है भाई वो हमारे गूगल शीट पर चले जाए सबसे पहले, राइट, जिससे हमारा एक डेटा मेंटेन हो सके। इसलिए अब जो एक्शन में हम ऐप चूज़ करेंगे वो होगी गूगल शीट्स। तो गूगल शीट्स को आप चूज़ करते हैं। एक्शन इवेंट है ऐड रो, क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारी एग्जिस्टिंग गूगल शीट में एक नई रो ऐड हो। कैसे होगी मैं करके बताऊंगा। जाएंगे ऐड न्यू कनेक्शन पर, कनेक्ट विद गूगल शीट्स पर। जिस भी अकाउंट की गूगल शीट को आप यूज़ कर रहे हैं उसे यहाँ से परमिशन दे दीजिएगा। कंटिन्यू करते हैं तो गूगल शीट भी हमारी सक्सेसफुल कनेक्ट हो गई। अब देखिए मैंने जितनी भी स्प्रेडशीट बनाई है वो यहाँ पर आ रही हैं, राइट। अब मैं जो स्प्रेडशीट यूज़ करने वाला हूँ उसे मैंने नाम दे दिया है एक्सेप्टेड Quotes। ये टेस्ट सैम्पल हैं, ये टेस्ट डेटा है, या मेरे ये पिछले रिकॉर्ड्स हो सकते हैं जो इसमें हैं। तो अब मैं क्या चाहता हूँ कि वो जो मेरा ऊपर वाला डेटा है न्यू वाला, वो मेरी इस गूगल शीट की लास्ट रो में ऐड हो जाए विद this customer का नेम के साथ, customer email, quote title, quote price, quote status, date. देखिए यहाँ पर मैंने ये जो हेडिंग्स दे रखी हैं, आप भी इस तरीके की हेडिंग दे दीजिएगा तो उसके नीचे ही हमारा डेटा आ जाएगा। तो चलिए अपने अगली स्टेप को आ, करते हैं। क्या है वो, अपने डेटा को ऐड करना। तो सबसे पहले हमें अपनी स्प्रेडशीट को चूज़ करना है। तो एक्सेप्टेड Quotes ही मेरी स्प्रेडशीट है।
सिलेक्ट शीट, एक ही शीट है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब आप पाएंगे जितनी हेडिंग्स हैं वो हेडिंग्स यहाँ पर आ रही हैं, है ना, customer name, customer email, quote title, quote price, quote status, date. तो हमें क्या करना है, बस अब मैपिंग करनी है। मैपिंग क्या होता है, कैसे करेंगे, करके बताता हूँ। तो यहाँ पर क्लिक करेंगे आप तो आप पाएंगे कि ऊपर का सारा डेटा जो है वही नीचे आ रहा है। ओके, तो अब हमें इस डेटा में से बस जो यहाँ लिखा है उसे चूज़ करना है। जैसे क्या है, कस्टमर का नेम, तो कस्टमर का नेम है डमी टेस्ट, तो हमने उसे चूज़ कर लिया। बारी है कस्टमर ईमेल की, तो हमने क्लिक किया और कस्टमर के ईमेल को हम चूज़ कर लेंगे। यहाँ पर हम टाइप करके सर्च भी कर सकते हैं ईमेल क्या है, तो ईमेल है admin by Pabbly tuts dot com, तो इसको हमने मैप कर लिया। फिर है कोड टाइटल, तो टाइटल को भी हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं, टाइटल विच वो इज़ टेस्ट। बारी है कोटेड प्राइस, तो यहाँ पर मैं प्राइस भी लिख देता हूँ, तो प्राइस को भी मैंने कोट कर दिया। तो देखिए ये जो हम चूज़ कर रहे हैं, ये जो हम मैप कर रहे हैं, वो हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये सब वेरिएबल्स हैं। वेरिएबल यानी कि ये जो चीज़ें हैं वो आगे चल के बदलने वाली हैं, क्योंकि अभी जो मेरा क्लाइंट है, ये जो टेस्ट क्लाइंट है, इसका डेटा ये है, पर आगे आने वाले क्लाइंट्स का जो कोड को एक्सेप्ट करेंगे उनका डेटा अलग होगा, तो वो बदला हुआ डेटा भी यहाँ पर आ जाए और आगे चल के ट्रांसफ़र हो जाए, इसलिए हम ये मैपिंग करते हैं। तो आप भी इसी तरीके की मैपिंग कीजिएगा। कुछ डाउट है तो हमसे कमेंट सेक्शन में पूछिएगा, we are always there for you. Okay, quote status क्या है, एक्सेप्टेड, और डेट क्या है, तो डेट देखिए यहाँ पर डेट हम ढूंढ लेते हैं, तो डेट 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 देखिए एक्सेप्टेड when, ये डेट है विद टाइमिंग एंड ऑल, पर हमें तो नॉर्मल डेट चाहिए। यहाँ पर एक्चुअली टाइम जोन भी आ रहा है और ये सब भी टाइम भी आ रहा है, टाइम जोन भी आ रहा है, पर हमें तो नॉर्मल डेट चाहिए, तो कोई बात नहीं, Pabbly Connect हमें इसका भी फीचर देता है। बीच में प्लस साइन दबाएंगे और डेट को अपने हिसाब के फॉर्मेट में हम ले जाएंगे। तो इसके लिए हम यहाँ पे ऐप चूज़ करेंगे date time formatter, action event रहेगा फॉर्मेट डेट ओनली, क्योंकि हमें खाली डेट करनी है। अगर टाइम करना होता तो हम टाइम भी कर लेते। अब जिस डेट को आपको फॉर्मेट चेंज करना है उसे यहाँ से मैप कर लेंगे। तो हमारी डेट थी ये एक्सेप्टेड when, right, तो इसे हमने मैप कर लिया। फ्रॉम फॉर्मेट, तो कौन सा फॉर्मेट है देखिए, यह है ईयर, फिर है मंथ, फिर है डेट, फिर है टाइम और फिर एंड में ये प्लस। तो इसको मैं यहाँ से मैप कर लेता हूँ। एक्चुअली ये यहीं पर यही है I guess, देख लेते हैं, ईयर, मंथ, डेट है ना, टी, आवर्स और फिर एंड में G M T, right. It means यही फॉर्मेट में है। अब किस फॉर्मेट में चाहिए, तो यार हमें तो नॉर्मल फॉर्मेट में चाहिए, month date year format. Okay, click करता हूँ सेव एंड सेंड पर, तो आप पाएंगे कि ये जो हमारी डेट थी वो इस फॉर्मेट में आ गई, राइट। ये है मंथ, ये है डेट और ये है ईयर। ओके, अब हम क्या चाहते हैं, एक बार ये सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन कर लीजिएगा। अब हम चाहते हैं कि ये जो हमारा डेटा है वो गूगल शीट पर जाए और उसके लिए हमें यहाँ पर डेट को मैप करना पड़ेगा। ये डेट रही, क्लिक करेंगे save and send test request पर, ऐसा करने के बाद आप पाएंगे कि अगर हमारा automation सही बना होगा तो ये सारा डेटा जो है वो हमारी गूगल शीट पर चला गया होगा। तो देखिए देखिए डेटा आ चुका है चौदहवीं रो में, है ना, नेम, ईमेल, टाइटल और कोटेड प्राइस एंड एवरीथिंग। जो ये सारा डेटा है वो यहाँ पर आ चुका है। It means कि हमारा automation काम कर रहा है। तो ये हुई हमारी पहली स्टेप, क्या कि जब भी हमारा कोट एक्सेप्ट हो तो उसका डेटा हमारी गूगल शीट में अपने आप मेंटेन हो जाए। अभी हो गया है, आगे भी होगा। दूसरी स्टेप क्या है कि इसकी समरी जीमेल के थ्रू जिसको भी हम भेजना चाहें उसको चली जाए। समरी में क्या जाएगा कि कितने नंबर ऑफ कोट्स यहाँ पर एक्सेप्ट हो चुके हैं, नंबर ऑफ कोट्स। ओके, तो इसके लिए हम दूसरे एक automation को बनाएंगे। तो वो मैंने बना लिया है, मैं आपको बस दिखाता हूँ। तो इसका वर्कफ्लो मैंने बना लिया है, मैं आपको हर एक स्टेप अच्छे से बता देता हूँ। तो सबसे पहले हम क्या चाहते हैं कि एक वीकली समरी जाए। तो वीकली समरी जाएगी हफ्ते में एक दिन, है ना। तो हफ्ते में एक दिन भेजने के लिए जो हम ट्रिगर में फीचर यूज़ करेंगे वो होगा schedule by Pabbly. Schedule by Pabbly की मदद से हम ऐसा करेंगे। तो चूज़ ऐप में मैंने चूज़ किया शेड्यूल बाय पैबली। देन यहाँ पर है how often you want to run your workflows, तो हम day days of the week choose करेंगे। डे डे आज मैं इस वर्क फ्लो को बना रहा हूँ मंडे को, तो मैंने मंडे को चूज़ कर लिया। जिस टाइम भी भेजना चाहता हूँ मैंने उस टाइम को चूज़ कर लिया और फिर मैंने यहाँ से सेव कर लिया। ओके, तो आप पाते हैं कि सेव होने के बाद यहाँ पर जो आज का डे है और यहाँ पर जो भी टाइमिंग है जो हमने चूज़ किया वो आ जाता है। तो ये हुई पहली स्टेप। इसका मतलब क्या है कि हर मंडे को आठ बजे मेरा ये automation काम करेगा, यानी हर मंडे को आठ बजे मेरी रिपोर्ट जो है एज अ मेल जाएगी। ये हो गई पहली स्टेप। दूसरी स्टेप क्या है, हम क्या चाहते हैं पिछले सात दिन में जितने भी है ना, पिछले सात दिन, तो उसके लिए हमें पिछले सात दिन का कुछ डेटा चाहिए। तो वो डेटा कैसे आएगा, देखिए मैं बताता हूँ। तो सबसे पहले हमें उसके लिए चाहिए करंट डेट, और फिर हम क्या करेंगे, करंट डेट में से जो भी आज की डेट है उसमें से सात दिन माइनस कर देंगे, तो हमें पिछले सात दिन पहले, आज से पहले के सात दिन वाले उस दिन का डेटा मिल जाएगा। ठीक है, तो ये है पहली स्टेप। आगे की स्टेप क्या करेंगे ये आगे बताऊंगा, पहले एक ही स्टेप करते हैं। तो इसके लिए मैं date time formatter by Pabbly को चूज़ करता हूँ, ये पैबली का ही फीचर है। क्लिक करता हूँ मॉडिफाई करंट डेट पे, क्योंकि हमें आज की डेट से सात दिन पहले की डेट चाहिए। Date format month date year, है ना, क्योंकि हमने यहाँ पर भी मंथ डेट और ईयर का डेट फॉर्मेट चूज़ किया था, आपको याद होगा, है ना, जब मैंने वहाँ पर फॉर्मेट चूज़ किया था तो वही फॉर्मेट चूज़ करना है ताकि कोई कन्फ्यूजन ना हो। टाइम जोन अभी मैं यूटीसी कर रहा हूँ, अगर आप पर्टिकुलर अपनी कंट्री का कर रहे हैं तो कर सकते हैं। ऑपरेशन यानी क्या ऑपरेशन, मैं चाहता हूँ कि करंट डेट में से सात दिन माइनस हो, तो ऑपरेशन है सब्ट्रैक्ट। यूनिट कितनी, डेज, है ना, what kind of unit, days week year, जो भी। वैल्यू कितनी, सात। तो आप पाएंगे कि जब हम ऐसा करते हैं और सेव एंड सेंड पर क्लिक करते हैं तो आज की डेट में से सात दिन पहले की डेट हमारे पास आ जाती है। आज की डेट क्या है, आज की डेट जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो है छब्बीस तारीख, उसमें से सात दिन माइनस करते हैं, छब्बीस माइनस सात तो वो होता है नाइनटीन। तो ये नाइनटीन सितंबर डेट यहाँ पर आ गई है।
तो अब हमने ये सात दिन पहले की डेट क्यों लाई, ताकि हमें सात दिन पहले का डेटा हमारे जो एक्सेल शीट में है, है ना, क्या है उन्नीस तारीख का डेटा, देखिए मैं बताता हूँ, ये है फोर्थ और फिफ्थ रो, राइट, कस्टमर थ्री, है ना, उन्नीस तारीख। तो ये डेटा मुझे मिल सके इसलिए, तो इस डेटा को मिलने के लिए, फैच करने के लिए मैं गूगल शीट को यूज़ करूँगा एक्शन में, और एक एक्शन इवेंट होगा लुकअप स्प्रेडशीट रोज, है ना, लुकअप लगाऊंगा ताकि मुझे उसका डेटा मिल सके। लुकअप की हेल्प से हम डेटा फैच करेंगे। कैसे करेंगे देखिए, सिलेक्ट स्प्रेडशीट, एक्सेप्टेड Quotes, ये नाम दिया है मैंने, आपने जो नाम दिया है आप उसे ही चूज़ कीजिएगा। शीट एक ही है। लुकअप कॉलम, तो कौन से कॉलम हम चाहते हैं कि डेट के हिसाब से हम सारी चीज़ें कर रहे हैं, है ना। डेट मेरी एफ कॉलम में है तो मैंने एफ कॉलम चूज़ कर लिया, तो ये मैं एफ कॉलम चूज़ कर लेता हूँ। वैल्यू जो है आज से सात दिन पहले की हमें ये सेकंड स्टेप में मिली थी, है ना, सात दिन पहले का डेटा चाहते हैं और इसलिए हमने स्टेप की थी, तो इसको यहाँ से मैप कर लिया। इंक्लूड हेडर इन रिस्पॉन्स, नहीं, हेडर को हम नहीं करना चाहते क्योंकि हेडर ये फर्स्ट नंबर पर है, इसको हम बिल्कुल नहीं चाहते, तो इसको नो कर देंगे। ओके, ये सब हम क्यों कर रहे हैं आपको धीरे धीरे सब समझ आ जाएगा, अभी आप करते जाइए। और फिर क्लिक करेंगे सेव एंड सेंड पर। अब देखिए जब मैंने सेव एंड सेंड पर क्लिक किया तो मुझे ये रिस्पॉन्स आया और मुझे पर्टिकुलर जो डेट मैंने यहाँ डाली थी उसका डेटा यहाँ मिल गया। दिखाऊं, देखिए उन्नीस तारीख डाली थी, उन्नीस तारीख का डेटा ये रहा, फोर्थ रो और फिफ्थ रो। तो देखिए ये आ गया है फोर्थ रो, और फोर्थ रो में जिस कस्टमर का नाम लिखा है वो आ गया है। सिमिलरली नीचे फिफ्थ रो आ गई है, फिफ्थ रो में जिस कस्टमर का नाम लिखा है वो आ गया है, राइट। तो डेटा आ गया है, रो का नंबर आ गया है फोर्थ एंड फिफ्थ, ठीक है। तो हमें ये रो का नंबर ही चाहिए था। रो का नंबर क्यों चाहिए था? क्योंकि हमें नंबर ऑफ रोज पता करनी है, है ना। तो अब ये कैसे होगा ये भी अभी हम कर करके सीखेंगे। अभी याद रखिए कि हमें उन्नीस तारीख यानी आज से जो भी सात दिन पहले की तारीख है उसकी रो मिल गई है कि चौथी रो है, ठीक है। अब चलते हैं अगली स्टेप की तरफ। तो ये तो हमने किया सात दिन पहले का। अब सात दिन जो है वो हमारे कल तक हो जाएंगे, यानी यस्टरडे तक हो जाएंगे, आज का इंक्लूड नहीं करेंगे। तो अब हम क्या करेंगे कि जो हमारी करंट डेट है उसमें से एक दिन माइनस कर देंगे, यानी हमें यस्टरडे की डेट मिल सके। ओके, तो हमने ये मॉडिफाई करंट डेट पर गए वापस से, सिमिलरली डेट फॉर्मेट ध्यान दीजिएगा, month date year. Okay, subtract किया इस बार एक दिन, तो आज से पहले आज थी छब्बीस, कल है पच्चीस, तो पच्चीस तारीख यहाँ पर आ जाती है, तो हमने ये कर लिया। अब हमें पच्चीस तारीख का डेटा चाहिए भाई, तो पच्चीस तारीख के डेटा के लिए वापस से सेम स्टेप रिपीट करेंगे, which is Google sheet, use Google sheet as an app and action event में लगाओ लुकअप स्प्रेडशीट रोज। स्प्रेडशीट को चूज़ करो, शीट चूज़ करो, लुकअप कॉलम डेट के हिसाब से है तो F, F column, lookup value आज से एक दिन की वैल्यू क्या है, पच्चीस तारीख है, पच्चीस तारीख हमने पिछली स्टेप से ली तो पच्चीस तारीख को यहाँ पे मैप कर लिया। हेडर को इंक्लूड नहीं करना है भाई, हेडर को इंक्लूड नहीं करना है। ओके, और फिर क्लिक करते हैं save and send test request पर। इसके बाद रिस्पॉन्स आएगा कि जो एक दिन पहले की डेट है उसका रो नंबर और डेटा। एक दिन पहले की डेट कौन सी है, देखिए पच्चीस है, ठीक है। पच्चीस का रो इंडेक्स कौन सा है, दस, तो देखिए यहाँ पर आ गया है रो इंडेक्स 10, यानी हमें आज से 7 दिन पहले का और आज से एक दिन पहले का यानी यस्टरडे का जो रो इंडेक्स है वो आ गया है। तो अब देखिए हम क्या करेंगे कि जब मैं इसके रो इंडेक्स में से, है ना, इसके रो इंडेक्स को माइनस करूँगा आज से 7 दिन पहले वाले को, तो इन दोनों को माइनस करने में मुझे नंबर ऑफ जितना भी डेटा ऐड हुआ है या आगे होगा इन फ्यूचर होगा वो मिल जाएगा। फ्यूचर होगा मैंने इसलिए किया है कि ये सब अपन को एक बार ही करना है, उसके बाद काम अपने आप होगा, क्योंकि हम यहाँ पर मैपिंग कर रहे हैं। मैंने बताया था वेरिएबल का कंसेप्ट, राइट, ये चीज़ें बदलेंगी, उसकी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपको बस ये एक बार करना है, ठीक है। तो जब मैं इसको इसमें से माइनस करूँगा तो मुझे इतने नंबर ऑफ जो हैं वो मिलने चाहिए। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, मुझे इस रो इंडेक्स में से पहले वाली रो इंडेक्स को माइनस करना है। तो ये हम करेंगे पैबली के एक फीचर की हेल्प से जिसका नाम है नंबर फॉर्मेटर बाय पैबली। तो ये number formatter by Pabbly, action event होगा परफॉर्म मैथ ऑपरेशन, कनेक्शन कर लेंगे, नॉर्मल कनेक्शन हो जाता है, कोई इसमें एफर्ट नहीं है। और अब दोनों नंबर जो हैं उनको यहाँ पर मैप कर लेंगे, है ना। तो पाँचवें रिस्पॉन्स से हमें मिला था 10, तो इसको मैंने चूज़ कर लिया, मैप कर लिया। चूज़ कैसे करते हैं, यहाँ पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर क्लिक करते हैं, जहाँ पर भी आपको चाहिए, और उसको चूज़ कर लेते हैं। पिछले वर्क फ्लो में किया है तो आई होप आपको आ गया होगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए एक चीज़ है, ऑपरेशन जो हम कर रहे हैं वो सब्सट्रैक्ट कर रहे हैं, क्योंकि हम 10 में से 4 को घटाना चाहते हैं तो सब्सट्रैक्ट चूज़ कीजिएगा। और यहाँ पर आपको माइनस प्लस लिखने की ज़रूरत नहीं है, उसकी जगह कॉमा लगाना है। तो ये मैंने कॉमा लगा दिया। तो अब क्या होगा, 10 में से 4 जाएगा, ठीक है। तो 10 में से 4 जाता है तो कितना आता है, आता है 6। तो देखिए जब आप सेव एंड सेंड करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा 6, ओके। तो अब मैं 6 आ गया है, अब मैं चलता हूँ और गिनता हूँ कि क्या मेरी 6 नंबर ऑफ वो ऐड हुए हैं। तो चलिए गिनते हैं, आपके सामने गिनता हूँ, ठीक है। 19 से 1 2 3 4 5 6 7, 25 तारीख तक, 19 से 25 यानी इस वीक में, है ना, पिछले 7 दिन में। फिर 26 से जो अगले 7 दिन होंगे वो गिनेंगे, ये सेकंड साइकिल में आएगा, ठीक है। तो इसमें आप अगर गिनेंगे तो 1 2 3 4 5 6 7, 7 एंट्रीज हुई हैं, पर हमारे पास कितनी आ रही हैं, हमारे पास आ रही हैं 6, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, कोई बात नहीं, हमेशा ऐसे ही होगा, जितनी भी एंट्रीज होंगी उससे एक कम आएगी। तो हम क्या करेंगे, वापस से एक इसमें ऐड कर देंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। नंबर फॉर्मेटर है, नंबर फॉर्मेटर जिंदाबाद। नंबर फॉर्मेटर को हमने यहाँ से चूज़ किया, एक्शन इवेंट रहेगा परफॉर्म मैथ ऑपरेशन। पिछली बार सब्सट्रैक्शन किया था तो यहाँ पर था सब्सट्रैक्शन, यहाँ पर अब यूज़ करेंगे ऐड। अब प्लस की जगह क्या लगाएंगे, कॉमा। अब हमें क्या करना है, 1 ऐड करना है, और 1 तो हर बार ऐड करना है, मैपिंग वेरिएबल नहीं है, बार बार बदलेगा नहीं, हर बार 1 ही ऐड करना है, क्योंकि हर बार एंट्री एक कम बताएगा नंबर ऑफ रोज। तो हमने कॉमा लगा के 1 कर दिया, यानी जब भी डेटा है तो उसमें एक ऐड हो जाए। तो 6 में जब एक जोड़ा जाता है तो क्या आता है, 7, तो यहाँ आ जाएगा 7, ठीक है। यानी जो एट प्रेजेंट इस इंफॉर्मेशन के हिसाब से जो हमारे नंबर ऑफ कोट्स ऐड हुए हैं पिछले एक वीक में वो है 7, तो इसलिए यहाँ पर आ गया नंबर 7। अगले वीक में जितने होंगे वो उतने आएंगे, उसकी आप टेंशन मत लीजिए, ये मैं कह चुका हूँ, ओके।
अब क्या हम चाहते हैं कि ये जो नंबर ऑफ वो हैं ये जीमेल के थ्रू हमारे मैनेजर को, हमारे लीड को, जिसको भी आप भेजना चाहें उसे उसकी एक समरी मिल जाए। तो उसके लिए हम उसे भेजेंगे मेल, और मेल हम भेजेंगे जीमेल के थ्रू। तो जीमेल को चूज़ कर लिया, एक्शन इवेंट रहेगा सेंड मेल। जिस भी जीमेल से आप भेजना चाहते हैं उसको कनेक्शन कीजिएगा, जिसको भेजना चाहते हैं उसका मेल लिखिएगा, एक से ज़्यादा लोगों का भी आप लिख सकते हैं, बस बीच में ऐसे कॉमा लगाइएगा बिना स्पेस के, right. C C B C C भी लगा सकते हैं। सेंडर का नेम, क्या आप नेम रखना चाहते हैं वो नेम रख सकते हैं, क्या सब्जेक्ट रखना चाहते हैं वो रख सकते हैं, मैंने ये रख लिया है। और ईमेल का कंटेंट, तो देखिए ईमेल का कंटेंट मैंने ये रखा है, क्या है, dear sir this is to inform you that this week, यहाँ पर हमने मैप कर लिया, customer has accepted our quotes and बाकी की चीज़ें। बस इसमें ध्यान देने वाली बात क्या है कि हमने इस चीज़ को मैप किया है। मैप किया है मतलब क्लिक करके, क्लिक करके ये लास्ट स्टेप में से ये जो सात आया था आपका आठ नौ दस जो भी आए उसको यहाँ से चूज़ कर लिया है। क्यों चूज़ किया है? क्योंकि ये बार बार बदलेगा, वही बात है ना। तो इसको थोड़ा सा मैं सही कर देता हूँ। तो देखिए क्योंकि ये नंबर बार बार बदलेगा, राइट। तो अब ये हमारा ईमेल का कंटेंट हो गया। आपको इसमें कुछ और ऐड करना हो तो आप कर सकते हैं, अगर कुछ वेरिएबल के फॉर्म में करना हो तो आप उसे मैप कीजिएगा, कांस्टेंट हो तो नॉर्मल लिख दीजिएगा, ठीक है। इसका क्या असर होगा, असर मैं आपको दिखाऊंगा, पूरी पिक्चर क्लियर होगी। जब मैं क्लिक करूंगा save and send test request पर, ओके, तो आप पाएंगे कि जिसका भी ऊपर मेल था उसको ये पूरा मैसेज पहुंच जाएगा। तो मैं बिना किसी देरी के आपको अपना जीमेल दिखाता हूँ, जो ये मैंने डाला है ना, इसका जीमेल दिखाता हूँ। तो देखिए ये मेल आ चुका है, dear sir this is to inform you that this week seven customers have accepted our quotes. क्योंकि मेरी जो गूगल शीट थी उसमें कितने नंबर ऑफ वो एंट्रीज ऐड हुई थी, सेवन, राइट। ये रहा मेरा मेल और बाकी का डेटा जो मैंने भेजा था। वापस कह रहा हूँ कल को आठ होगा, नौ होगा, दस होगा, वो यहाँ पर लिखाएगा। तो हमने ये दो automation बनाए हमारे इसके लिए। एक बार मैं आपको ब्रीफ में बता देता हूँ, है ना, कि हमने क्या किया। सबसे पहले हमने जो भी क्वेश्चन कोड से हमारा डेटा आ रहा था उसको हम अपनी गूगल शीट में मेंटेन कर रहे हैं। ये रही हमारी गूगल शीट, मेंटेन हो जाता है। फिर क्या करते हैं कि एक समरी भेज रहे हैं। समरी भेजने के लिए दूसरा जो automation था ये बनाया, शेड्यूलर का यूज़ किया, नंबर फॉर्मेटर का यूज़ किया, डेट फॉर्मेटर का यूज़ किया, डेट टाइम फॉर्मेटर का यूज़ किया। एज अ रिजल्ट एंड में यूज़ किया जीमेल, और जिसको भी मेल भेजना था उसको मेल भेज दिया। As a as a result उन्हें यहाँ पर मेल मिल गया। तो अब अगर आप भी इसी automation को यूज़ करना चाहते हैं तो इन दोनों automation के लिंक मैं अपने यूट्यूब वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उस पर क्लिक करके आप इसे बड़ी आसानी से यूज़ कर सकते हैं। कोई डाउट है तो हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और कई बार हमारे क्लाइंट पूछते हैं कि यार क्या ये automation हमें हर एंट्री के बाद बनाना पड़ेगा, क्या जब भी कोई मेरा क्लाइंट एक्सेप्ट करेगा कोड जब बनाना पड़ेगा? नहीं यार, इतनी ये आपको बस एक बार बनाना है, उसके बाद आपका सारा काम अपने आप होगा। अब आपको हमारे इस वीडियो में कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो या कोई भी क्वेश्चन हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं यहाँ पर। और इसके अलावा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर करें, इस वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.